Hello students, maths class 4th, exercise 3.8, question number 1. Simplify the following. Simplify करना है यानी कि इन्हें सोल्व करना है आपको। ए पार्ट, फर्स्ट क्वेश्चन के हमें फोर पार्ट्स गिवन है, ए पार्ट हम सोल्व करेंगे, आगे के तीनों पार्ट्स आप खुद से ट्राई करोगे। तो ए पार्ट हम सोल्व कर रहे हैं। ए पार्ट में हमें स्टेटमेंट गिवन है 28,094 माइनस 15,105 प्लस 35,759। ये स्टेटमेंट हमें गिवन है। यहाँ पे पहले टू नंबर्स में यानी कि फर्स्ट नंबर में से सेकंड नंबर को माइनस करना है। बीच में कौन सा सिंबल गिवन है? Subtraction का। तो यानी कि 28,094 में से 15,105 को माइनस करेंगे। इसमें से ये माइनस करने के बाद जो आंसर आएगा उसमें हम इसको ऐड करेंगे। पीछे वाले जो नंबर है उसको हम क्या करेंगे? ऐड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें किस चीज का साइन गिवन है? यहाँ पे प्लस का साइन गिवन है। ऐसे ही आपने सेम आगे सभी क्वेश्चन करने हैं। जहाँ पे ऐड करने के लिए बोला जाए तो टू नंबर्स को ऐड करोगे आप, माइनस करना है तो जो आंसर आ जाएगा उसमें से इसे माइनस करोगे, माइनस करने के बाद जो नंबर बचेगा उसमें आप फिर ये वाला ऐड करोगे। इसी टाइप से आपने सभी क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करना है स्टेप बाय स्टेप। तो ए पार्ट हम सोल्व कर रहे हैं, फर्स्ट का ए पार्ट है। स्टेटमेंट गिवन है 28,094, 15,105। इसको हमने करना है सब्ट्रैक्ट। बीच में साइन किसका गिवन है? माइनस का, तो हम क्या करेंगे? माइनस करेंगे। फोर में से फाइव माइनस नहीं होता तो हम क्या करेंगे? यहाँ से बोरो लेंगे, एट आ गया, यहाँ पे फोर्टीन, फोर्टीन में से फाइव माइनस करेंगे बचेगा नाइन, एट में से जीरो माइनस करेंगे एट, जीरो में से वन माइनस नहीं होता, यहाँ से बोरो लेंगे सेवन और यहाँ पे टेन, टेन में से वन गया nine, seven minus five two and two minus one one. Minus करने के बाद क्या आता है, नंबर कौन सा आता है? Twelve thousand nine hundred eighty nine. अब हम इसमें जो ऐड करेंगे, जो हमें नेक्स्ट नंबर गिवन है thirty five thousand seven hundred fifty nine, इसको हम ऐड करेंगे क्योंकि बीच में सिंबल हमें साइन कौन सा गिवन है? Addition का, तो इसको हम ऐड करेंगे। नाइन प्लस नाइन जो ये आंसर आया है इसमें ये ऐड करना है, यानी कि इन दोनों को सोल्व करोगे आप अलग से लिख के साइड में भी इस स्टेप को आप अलग भी कर सकते हो साइड में, यानी कि अगर आप इकट्ठा नहीं करना चाहते एक ही लाइन में तो आप इन्हें अलग से कॉलम बना सकते हो, अलग से साइड में इसे लिख के, यानी कि ये वाला नंबर अलग से आप लिख के इसमें भी आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे करोगे nine plus nine eighteen, one, one plus eight nine, nine plus five Nine plus five fourteen, four लिखेंगे यहाँ पे, one carry, one plus nine ten, ten plus seven seventeen, one यहाँ पे carry, one plus two three, three plus five eight, one plus three four. Now answer is forty eight thousand seven hundred forty eight. ये आपका आ गया आंसर। हाँ जी, इसी टाइप से आप तीनों पार्ट सोल्व करोगे, B part, C part and D part इसी टाइप से सोल्व करोगे आप। अगर एक कॉलम में आपने नहीं करना तो आप पहले इनको दोनों को ऐड करो, ऐड करने के बाद उसे आप जो Addition के बाद जो आपका नंबर आता है ऐड करने के बाद उसे ऊपर लिखो, उसमें से इसको माइनस करो, माइनस करने के बाद जो नंबर आता है उसे फिर साइड में लिखो और उसमें ये वाला नंबर आप ऐड करो। इस टाइप से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। ऐसे C part and D part आप खुद से ट्राई करोगे। Now second question, 68,782 and 30,599 bricks were made in two brick field. Two brick field के अंदर कितनी ब्रिक्स, ब्रिक्स होते हैं ईंटें, ईंटें बनाई गई हैं, यानी कि वन ब्रिक फील्ड के अंदर इतनी ईंटें बनाई गई हैं, सेकंड ब्रिक फील्ड में अंदर इतनी ईंटें बनाई गई हैं। तो आउट ऑफ these, इनमें से 21,594 bricks were spoiled due to rain. 21,594 bricks है जो ईंटें हैं स्पॉइल हो गई हैं, मीन्स खराब हो गई हैं ड्यू टू रेन, बारिश की वजह से इतनी ईंटें खराब हो चुकी हैं। How many bricks remain in good condition, तो ये बताना है how many कितनी bricks remain in good condition, कितनी ब्रिक्स गुड कंडीशन में है। तो यहाँ पे हमें टू ब्रिक फील्ड के अंदर ब्रिक्स दी गई हैं, फर्स्ट ब्रिक फील्ड में अंदर इतनी बन रही है, सेकंड में इतनी बन रही है। तो हम टोटल देखेंगे कि टोटल कितनी ब्रिक्स हमारे पास है। दोनों को ऐड कर दोगे, यानी कि फर्स्ट ब्रिक फील्ड में बन रही है, सेकंड ब्रिक फील्ड में ब्रिक्स इतनी ईंटें बन रही है, तो दोनों को ऐड कर दोगे तो वो टोटल ब्रिक्स आ जाएंगे हमारे पास कि ब्रिक फील्ड में टोटल इतनी ब्रिक्स बन रही हैं। तो उ, उसको हम क्या करेंगे, टोटल ब्रिक्स जब हमारे पास आ जाएंगी उनमें से हम जो ब्रिक्स रेन की वजह से स्पॉइल हुई हैं उनको हम माइनस करेंगे। माइनस करने के बाद वो ब्रिक्स हमारे पास रिमेन रह जाएंगे जो गुड कंडीशन में है। तो हम इसको सॉल्व करते हैं। Second question, number of bricks, number of bricks were in good condition, uh, sorry, one um, were made in first brick field, were made in first brick field. सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, number of bricks were made in first brick field. First brick field में जो ब्रिक्स बनाई गई हैं वो लिखेंगे कितनी है, 68,782। उसके बाद हम लिखेंगे number of bricks, number of bricks were made in second brick field. Second brick field में जो ब्रिक बनाई गई है वो हम यहाँ पे लिखेंगे। सेकेंड ब्रिक फील्ड में कितनी ब्रिक्स बन रही है? Thirty thousand five hundred ninety nine bricks. तो यहाँ पे लिखेंगे total number of bricks, total number of bricks, कितनी ब्रिक्स बनी है दोनों ही ब्रिक फील्ड में टोटल कितनी ब्रिक्स बनी है, तो टोटल के लिए हम इनको ऐड करेंगे, दोनों को प्लस का साइन डालेंगे, ऐड करेंगे two plus nine eleven, one आ गया, one carry, one plus eight nine, nine plus nine eighteen, eight यहाँ लिखेंगे, वन यहाँ पे carry, one plus seven eight, eight plus five thirteen, three यहाँ लिखेंगे, वन यहाँ पे, one plus eight nine, nine plus zero nine, six plus three nine, यानी कि ninety nine thousand three hundred eighty one total bricks हैं। तो हम इन्हें दोबारा से लिखेंगे यहाँ पे total number of bricks, total number of bricks कितनी है हमारे पास जो अभी हमने निकाली है, जो दोनों ब्रिक फील्ड में ब्रिक बनी है, फर्स्ट ब्रिक फील्ड में सेकंड ब्रिक फील्ड में जो ब्रिक्स बनी है, तो उनको ऐड करके टोटल नंबर ऑफ ब्रिक्स आ गई, कितनी बनी है ninety nine thousand three hundred eighty one, इतनी ब्रिक बनी है। तो हमने ये कह रहे हैं कि out of these twenty one thousand five hundred ninety four bricks were spoiled due to rain. तो हम लिखेंगे number of bricks, number of bricks were spoiled, number of bricks were spoiled. कितनी ब्रिक्स स्पॉइल्ड हुई हैं वो हम यहाँ पे लिखेंगे, स्पॉइल्ड हुई हैं twenty one thousand five hundred ninety four. Rain की वजह से यानी कि बारिश आने की वजह से इतनी जो ईंटें हैं वो खराब हो गई हैं और इतनी हमारे पास टोटल ईंटें थी, इतनी ईंटें खराब हो गई। तो हमें ये बताना कि कितनी ईंटें गुड कंडीशन में है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे number of bricks remain in good condition, number of bricks remains in good condition. Total number of bricks थी हमारे पास ninety nine thousand three hundred eighty one, हमने यहाँ पे निकाली थी दोनों ब्रिक फील्ड में जो ईंटें बनी थी उनको ऐड करके हमने टोटल ब्रिक्स निकाली थी, तो इतनी ब्रिक्स होगी थी। और अब क्या होगी थी, उन, उन टोटल ब्रिक्स में से इतनी ब्रिक्स स्पॉइल्ड हो गई थी बारिश की वजह से, इतनी ईंटें खराब हो गई थी, twenty one thousand five hundred ninety four ईंटें बारिश की वजह से खराब हो गई थी। तो ये बताना था कि अब कितनी जो ब्रिक्स है रिमेन्स इन गुड कंडीशन, कितनी ईंटें जो अब गुड कंडीशन में थी यानी कि सही थी, वो कितनी ईंटें खराब नहीं हुई थी जो सही थी, यानी कि जो अगर हम टोटल ब्रिक्स में से जो खराब हो चुकी हैं उनको माइनस कर देंगे तो जो गुड कंडीशन में है वो बच जाएँगी। तो हम इसे माइनस करते हैं, वन में से फोर माइनस करेंगे, नहीं होता तो यहाँ पे से बोरो लेंगे, सेवन, सेवन यहाँ पे बन जाएगा इलेवन, इलेवन में से फोर माइनस करेंगे इलेवन में से फोर माइनस करेंगे सेवन, सेवन में से एट माइनस नहीं होता, अगेन यहाँ पे बोरो लेंगे, यहाँ पे टू बचेगा, यहाँ पे सेवनटीन, सेवनटीन में से नाइन माइनस करेंगे बचेगा एट, टू में से फाइव नहीं माइनस होता, अगेन यहाँ से बोरो लेंगे ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फाइव माइनस करेंगे सेवन बचेगा, eight minus one seven, nine minus two seven. Now answer is seventy seven thousand seven hundred eighty seven bricks are in good condition, यानी कि इतनी ब्रिक्स क्या है, गुड कंडीशन में है। Now question number third, Raju sold a buffalo for rupees twenty five thousand. Raju एक बफेलो यानी कि भैंस बेचता है, सोल्ड करता है कितने रुपीस में, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीस में। And an old tractor for rupees forty five thousand nine hundred fifty, और एक ओल्ड ट्रैक्टर बेचता है कितने रुपीस में, forty five thousand nine hundred fifty rupees में एक ओल्ड ट्रैक्टर बेचता है। How much money, how much more money does he require to purchase a house for rupees ninety nine thousand eight hundred forty. उसे कितनी मनी की रिक्वायरमेंट है, कितनी मनी की उसे और जरूरत है क्या परचेज करने के लिए, एक हाउस परचेज करने के लिए कितने रुपए का, ninety nine thousand eight hundred forty rupees में एक हाउस खरीदना है, वो खरीदने के लिए उसे कितनी मनी की रिक्वायरमेंट है, यानी कि एक बफेलो बेचता है इतने रुपए में और एक ट्रैक्टर बेचता है, उसके बाद इन दोनों को ऐड करेंगे तो वो उसके हम पास टोटल मनी आ जाएगी जो उसके पास है अभी। दोनों चीजों को बेचने के बाद, बफेलो और ट्रैक्टर को बेचने के बाद उसके पास जो मनी आ जाएगी उसको हम जो हाउस कितने का खरीदा, खरीद रहा है वो ninety nine thousand eight hundred forty का इतने में खरीद रहा है, जो मनी आ जाएगी दोनों को बेचने के बाद इसमें से हम माइनस कर देंगे, वो बच जाएगी जो उसे मनी की जरूरत है अभी हाउस खरीदने के लिए, जो मनी उसे और चाहिए वो निकल आएगी। तो हम यहाँ पे सोल्व करते हैं question number third. Raju sold a buffalo, Raju sold a buffalo, Raju एक बफेलो सोल्ड करता है कितने रुपए की, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीस में, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीस में बेच कर, अ, सोल्ड करता है। He sold an old tractor, he sold an old tractor, old tractor कितने रुपीस में वो सोल्ड करता है, forty five thousand nine hundred fifty rupees में, इतने रुपीस में वो ओल्ड ट्रैक्टर सोल्ड करता है। तो money he had, total money he had, उसके पास कितनी मनी हो जाएगी, यानी कि जब वो सेल करता है, बफेलो सेल करता है, ट्रैक्टर सेल करता है, तो सेल करने के बाद उसके पास मनी आ जाएगी। बफेलो सेल करने के बाद इतनी मनी आ गई 25,000, और जब ओल्ड एक ओल्ड ट्रैक्टर उसने सोल्ड किया तो इतनी मनी आ गई। तो टोटल उसके पास कितना रुपए आ गया दोनों को, दोनों चीजों को बेचने के बाद, वो कर निकाल रहे हैं हम, तो वो कैसे निकलेगा दोनों को ऐड करने के बाद। Zero plus five five, zero plus nine nine, five plus five ten, one, one plus two three, three plus four seven, यानी कि टोटल मनी कितनी है अब उसके पास 70,950। बट जब वो हाउस खरीद रहा है तो हाउस कितने रुपए में खरीद रहा है, 99,840 में। तो हम यहाँ पे लिखेंगे cost of a house, cost of a house, house की कॉस्ट कितनी है रुपीस 99,840। हाउस की कॉस्ट कितनी है, cost of a house is equal to ninety nine rupees eight hundred forty. ये हाउस की कॉस्ट है, बट उसके पास मनी कितनी है, total money he had, total money he had, उसके पास टोटल मनी कितनी है रुपीज 70,950। अब हमने फाइंड आउट क्या करना है, money he required to purchase a house. तो हम यहाँ पे लिखेंगे money he had to required money, he had to required money, he had to required money to purchase a house भी लिख सकते हो, money required to purchase a house. कितने रुपीस की उसे रिक्वायरमेंट है ये हमने बताना है। उसके पास कॉस्ट ऑफ हाउस इतनी है, हाउस की कॉस्ट कितनी है 99,840, और बफेलो ट्रैक्टर को सोल्ड करने के बाद उसके पास पैसे कितने आ गए, इतने रुपीस आ गए। अब उसे कितने रुपए और चाहिए ताकि वो अपना हाउस खरीद सके, कितने पैसे की और जरूरत है। तो हम क्या करेंगे, जो उसके पास टोटल मनी आई है, टोटल मनी आई है जो उसके पास, उसको हाउस की कॉस्ट में से माइनस कर देंगे तो जो मनी की उसे रिक्वायरमेंट है वो निकल आएगी। तो माइनस करते हैं, zero minus zero zero, four में से फाइव माइनस नहीं होगा, यहाँ से बोरो लेंगे, फोर का बन गया फोर्टीन और यहाँ पे वन माइनस कर देते हैं तो यहाँ पे सेवन आ गया। फोर्टीन, फोर्टीन में से फाइव माइनस करेंगे बचेगा नाइन, सेवन में से नाइन माइनस नहीं होता, यहाँ से बोरो लेंगे एट बन जाएगा और यहाँ पे सेवनटीन, सेवनटीन में से नाइन माइनस करेंगे एट बचेगा, एट में से जीरो माइनस किया एट, नाइन में से सेवन माइनस किया तो टू बच गया। तो कितनी मनी की उसे रिक्वायरमेंट है, कितने और रुपीस की उसे जरूरत है ताकि वो अपना घर खरीद सके, 28,890 रुपीस की रिक्वायरमेंट है उसे अपना घर परचेज करने के लिए। Thank you.